एक दिसकस आज dedans और लाइक इस एस एप इस पेस्ट जरल कौमेडी थे हैं जिस में ही डॉसकी में वतावरण पॉरणो से Irish घुई जाती हैं अभेश्य उनर्फ ऑक we go दूर होते हैं इसलिए को पेस्टोर कामेटी कहते हैं हमें वह बता रहा है एट वन इन पेस्टोर रोमैंस and satire of the pastoral idea कि यह pastoral romance है या pastoral idea पे एक satire किया गया है या वहंकिए किया गया है उस तरह के life पे उस तरह की जीने पे The countryside appears to be an enchanting place in as you like it As you like it, Natak के अंदर जो countryside है, वो enchanting place लगती है Countryside का मतलब गाउं की जिन्दिकी है गाउं का जो बतावर है वो हमें enchanting लगता है enchanting का मतलब मन मोहक एक बार के लिए तो मोहक लगता ही है It hogs the major share of the place happenings and the true action begins and ends in the countryside तो इसी में ही इस प्ले का सारा जो गटनाए है लग बगए forest of Eden के अंदर ही होती है अभी अभी मनें मनें को नहीं हो सकता है कल लगा ले, आज तो जीटी की लगाई ओके तो सारा इसमें जड़ातर पार्ट एक प्ले का बहुत बड़ा पार्ट अपने को इसमें जंगल में देखने को मिलता है The court only sets the ball rolling court तो सिर्फ ball rolling के लिए है ball rolling का मनें पेले की शुरुआत करने के लिए है शुरुआत कहां से होती है एक ले की court के scene से होती है Oliver और Orlando का scene आता है उसके बाद Celia और Rosalind का आता है लेकिन बाद में सारा का सारा जो matter है वो कहां पहुन जाता है जंगल में पहुन जाता है The clipped wings of the chief heroine Rosalind are pulled open and she soars gracefully तो यह line थोड़ी सी अलंग कारिक है कि इसमें जो heroine है Rosalind उसके wings हैं वो clipped होते हैं कहां पर court में जब शुरू-शुरू में Rosalind को दिखा जाता है तो वो इतनी हमें मुखर नहीं लगती है इतनी वाचाल नहीं लगती है वो एक चुप-चाप सीरहने बाड़ी लड़की होती है उसको वो डांटता भी तो रहता है उसका चाचा तो शुरू-शुरू में से लगता नहीं Rosalind को देख करके कि यह हिरोईन है क्योंकि वो बहुती कम बोलती है दबी-दबी सीरहती है तो clipped wing बोला उसको वाँ पे clipped wing का मदला उसके पंक कत्रे हुए होते है लेकिन जंगल में आके वो बहुत उसकी उड़ती है लिखाना आके क्या लिखा है the clipped wings of chief heroine Rosalind are pulled open जो clipped किये होई होते हैं जो बांदे होई होते हैं वो बंक जो कोल्ट में वो open कर दी जाते हैं कहां पर गे जंगल में आकरके और वो gracefully sore करती है वहाँ पर sore करने का मलब उची उड़ान दरना the graces of Celia and Orlando flower in the rural countryside Celia और Orlando की भी जो graces है उनकी जो qualities है वो भी rural countryside में आकरके खिलती हैं the willie oliver and crafty duke frederick are converted in the countryside और जो oliver दुष्ट oliver होता है willie oliver और duke frederick वो भी twist होता है crafty होता है crafty का मतलब cunning चला वो convert हो जते हैं कहां पर countryside में आकर countryside का मतलब जंगल में आकर के also the plot of as you like it is basically a folk tale और इसको में एक folk tale भी कह सकते हैं folk tale क्या होती है लोक कथा folk का मतलब होता है आम लोक या लोक कह सकते हैं उसको low और कह को गुतर low it is a tale of aristocrats fleeing away from the intrigues, treachery and painted pomp of the court and staying in the pastoral setting to hide themselves from the onslaught of cruel people and pursue their agenda of love तो ये कहाने उन aristocrats लोगों की है उन उन्चे खांदान वाड़े लोगों की है जो जंगल में बाग जाते हैं किस से बचने के लिए court में जो होने वाली intrigues है शड़यंत्र है treachery है विश्वास घात है painted pom जो दिखावा है उपरी दिखावा पॉम्प का मतलब होता है दिखावा आपने एक phrase सुनोगी pom and show कि बहुत ही शादी हुई है उसकी pom and show के साथ pom and show के साथ का मतलब धूम दाम के साथ यह दिखावी के साथ काफी दिखावा किया गया है तो यह pom है ना painted pom painted pom का मतलब है कृत्रिम दिखावा court का and staying in the pastoral setting और pastoral setting में वो रहना चाहते है to hide themselves from the own slot of cruel people ताकि वो दुष्ट लोगों से अपने आपको बचा सके and pursue their agenda of love और अपने love के agenda को पूरा कर सके अपने प्यार को पा सके यह जो characters जंगल में आए है वो किस-किस से बचने के लिए आए है एक तो जहां वो शड़ेंतर हो रहे हैं उनके खिलाफ उनके खिलाफ साजी से रची जा रही है दोके बाजी हो रही है उससे बचने के लिए आए है और दूसरा यहां पे आकर के अपने प्यार को पाना चाहते है और लेंड हो आ गया उसको रोजालेंज मिल गई सीलिया को सभी को प्यार को वहीं बिला Forest of Eden के अंगरी Like shepherd and shepherdess They pipe the love songs Hangs the verses on love Cold and woo And spend the time idly तो shepherd and shepherdess की तरह यानि जो चरवाहे है और shepherdess उनकी जो प्रेमिकाए है वो उन्हीं की तरह love song को pipe करते है Pipe करने का मतलब काते है Hang the verses on love और अपनी कविताएं टांग देते हैं पेड़ों पे cold करते हैं और woo करते हैं इनका मतलब मैंने बताया हुआ है मनाते हैं और अपना time idly बिताते हैं idly का मतलब बिना ज़्यादा कुछ काम करना idle बैठे रहना जैसे हम कॉLEIS में आइडल बेठे रहते हैं idly यानी कुछ करना नहीं example अपने पे नहीं लेना पूरू पे लेना है यानी हम idle बेठे हैं कुछ नहीं कर रहे हैं बातें कर रहे हैं बस और कोई कुछ काम नहीं कर रहे हैं तो यहाँ पर यह भी बताया है घानों के जो लुग होते हैं, घानों के लोगों की खासियत है उनके पास उन्जॉए करने के लिए time बहुत ौत होता है वो काते है few Brent today, घुराँ , घाते चंके पीते है। लाइजर्स जीवन जिते हैं। घा ए आपधे हैं तो यह बता कि इसमें कि इस तरह से वो pastoral life ही तो दिखाई गई गई है as you like it के अंदर उनके पास काम क्या है गों फिर लिए खाप पी लिए गाने गा लिए और आइडल गट लिए आइडल ही अपना टाइम बिता दिया Shakespeare's forest of Arden however is not truly pastoral in the sense लेकिन Shakespeare का जो ये जंगल है Arden का ये truly pastoral नहीं है real में pastoral नहीं है pastoral का मतलब आप समझे रहो ना गाउं की जिंदिकी ग्रशो करता है that there is no permanent spring यहाँ पे permanent spring नहीं है permanent spring का मला हमेशा बसंतरितु नहीं रहती है ज़दा तर pastoral से हम ये उमीद होती है कि हमेशा वातवन बहुत अच्छा रहता होगा it is not marked by the absence of wild beasts and the roses do not grow here without thorns तो यहाँ पे wild beasts जो है वो काफी है pastoral life के अंदर वो नहीं होते है लेकिन इसमें दिखाए गए है wild beasts भी है यहाँ जंगली जानवर भी है जंगली जानवर थे ना उसमें एक हिरन का शिकार भी दिखाया गया है उसके बाई को लोईने से टैक भी कर देती है तो मतलब यह मुशीबतों से बढ़ा हुआ है pastoral life तो वो होती है जिसमें मुशीबतें नहीं होती है जंगल की है यह जंगल की है लेकिन pastoral का टच तो दिया ना कि गाउं के लोगों वसी दसाधापन दिखाया गया है खाली टाइम दिखाया गया है लव मेकिंग दिखाये गई है गाने दिखाये गए है तो इसमें थोड़ा सा यह अलग हटके है अलग इसमें क्या आगया कि इसमें दिखते हैं हूँ है दिखते हैं यह है कि एक जंगली जानवर है यहां पे दूसरा यहां पे रोजीज बिना कांटों के नहीं हुगते है पैस्टोरल लाइफ आइडियल पैस्टोरल लाइफ के अंदर रोजीज होते हैं कांटों हजी करनी होता लेकिन इसमें कांटे भी है अब कांटे तो आप समझे जाओ कौन थों से थे तो जो डूक है उसको एडम की किये की सजा बुगतने पड़ती है यहाँ पे आके यानि डूक को कस्ट बुगतने पड़ते हैं यहाँ पे डूक को राइटफुल बुला है राइटफुल का मलब वो सही है अपनी जगे अब कौन कौन से उसको एडम की पैनल्टी बुगतनी पड़ती है यानि एडम ने जो पाप की थे पुर्ण टायम में उसकी सजा वो किस तरह से बुगतता है यहाँ परिवर्तन होता है कभी गर्मी कभी सर्दी कोल्ड आइसी विंड्स थंदी हवाएं दो इट इस डिफरेंट मैटर औल टोगेथर दैट है यहाँ ट्रांसलेट इन्टो ए स्वीट स्टाइल लेकिन यह एक अलग बात है कि उसने इसको दुख मानना नहीं उसने का था कि यहाँ तो मज़े हैं इंजोइमेंट है पेड दिखावा नहीं है और नदियों को मैं बढ़ता हूँ पेड़ मुसे बते करते हैं वो एक अलग मैटर है कि उसने उसको कनवर्ट कर दिया था उसको अच्छा मान लिया था लेकिन प्रॉबलम तो थी वहाँ पे कोरीन अच्छा मान लेकिन कोरीन एक शैफर्ड था जंगल के अंदर उसने एक सही बात कही जिससे शैफर्ड की बात जलगती है शैफर्ड की फिलिंग जलगती है उसने क्या कहा था कि मैं वही खाता हूँ जो मैं कमाता हूँ किसी से मैं इर्शा नहीं करता और मेरा सबसे बड़ा सुख जिंदगी का यही है कि मैं अपनी बेडों को चरते हुए देखूं और लेंब्स को उनका दूद पीते हुए देखूं तो यह गाउं के जीवन का एक बहुत ही अच्छा चितरन किया गैसमें क काउं के लोगों की लाइफ ऐसी होती बहुत सिंपल से नहीं के अच्छा नहीं होती है और सिंपल लिविंग आई तिंग बला ही सोच होती है यह वो ही बात आगी उपर वली अब वो ही शेफर्ड जो है कोरीन वो अपने काम में निपुन है वेल वर्च है किस काम में ऐसे काम जो हमें गंदे लगते है वो कौन से काम करता है बेडों की देखवाल करता है, बेडों को नहलाता है, उनके उन उतारता है, उनकी साफ सफाई भी करता है और बेडों से जूरी और भी चीज़ें जो भी है Silvius is an archetype of literary pastoral, cruelly faced with an unrequited love Silvius भी एक pastoral, literary pastoral का एक बहुत ही perfect example है Archetype होने का मलब एक perfect example है उसको बहुत ही cruelly face किया जाता है, Silvius को कौन सताती है Phoebe, उसको परिशान करती है न, unrequited love वो वचाना परिशान है, unrequited love unrequited love वो होता है, जो मिलता नहीं है, उसको हम unrequited कहते है The aged Korean on the other hand is a more realistic shepherd लेकिन जो aged Korean है, जिसकी उमर ज़्यादा है, बुटा है वो वो एक realistic shepherd है, real में वास्ता में असली shepherd मन कह सकते है Phoebe, the beautiful but cruel ballet of the countryside sounds unpastoral like when she does not reciprocate the constant and faithful love pleadings of the shepherd Silvius but falls for a refined youth ganymate अब यहां Phoebe के बारे में बताया गया है कि वो beautiful तो है, लेकिन cruel है cruel का मतलब? निर्दई है, ballet का मतलब लड़की of the countryside, गाउं की तो वो थोड़ी सी unpastoral लगती हमें unpastoral का मलब वैसे गाउं किसी लगती नहीं है क्योंकि वो एक सच्चे वफादार प्रेमी को reciprocate नहीं करती है reciprocate करने का मतलब मैंने बताया था न आपको प्रतिय उत्तर देना, response देना तो उसको response नहीं देती है उसकी love pleading का love pleading का मतलब उसके प्रेम निवेदन का Sylwiesa के नाम दिखाई हुआ है परंतु वो fall हो जाती है वो किसके प्यार में पढ़ जाती है गैनिमेड की जो refined है refined का मतलब पढ़ा लिखा समझदार मेंनर्स वाला है उसको मेरी fine person बोलते है लेकिन वो था तो लड़की क्योंकि उसके behavior ऐसा था उसका बोलने का तरीका अच्छा था तो एक गवार आदमी होता है और एक पड़ा लिखा आदमी होता है उसको देख करके हमा कर सिक होती है भी कितने अच्छा बोलता है कितने अच्छे मेंनर्स हैं साफ सुत्रा रहता है तो वो उस कहनी मेड़ के उस मेंनर्स के अंदर वो फस्किया था गई थी द्यूक और उसकी जो कंपनी होती है उन्होंने कोर्टली लाइफ को छोड़ दिया गया है और वो फोरेस्ट में सेटल होने आ गए है उनके मन में ग्रजीज नहीं है ग्रज का मतलब शिकायतों के और उन्होंने अपने आपको इस तरह से अडॉप्ट कर लिया है क्लाइमेटिक चेंजिस के प्रती वहां पर यह मौसमी दिसाय है उनके प्रती उन्होंने अपने आपको इतना अडॉप्ट कर लिया है गाउं के लाइफ के प्रती कि अब वो इसको ज़्यदा पसंद करने लगे है सिटी लाइफ को छोड़ करके चार्ल्स इन हीज कनवर्शेशन विद ओलिवर इंटरोडीश ज़्यदा पस्टॉर्ल इन दा प्लेय तो चार्ल्स जब ओलिवर से बात कर रहा होता है तो वो पस्टॉर्ल को इस तरह से इंटरोडीउस करता है बैसे ज़्यदा आपको फोरेश्ट उफ एडियाट इंड लिए मेरी मेन उनके साथ हैं और वहां पे मेरी मेन का मनलब बहुत की कुछ मिजास लोग उनके पास हैं और वहां पे रोबिन हुड की तरह रह रहे हैं अमीरों को लूट करके गरिपों में बाट दिया करता था तो वह कह रहे हैं कि रोबिन हुड की जी रहे हैं वह वहां पे तो इस जंगल का जो चीफ प्रोटाइगनिस्ट है वो कौन है जंगल का नहीं स्वरी पले का प्रोटाइगनिस्ट कोन होता है मुख है पात्र नायक तो इसमें रोजलिंड हम मान सकते हैं कि प्रोटाइगनिस्ट है रोजलिंड के बाद किसका नम पराता है और लेंडो का तो वो और बाकी जो में करेक्टर्स है उनको पैस्टोरल में आकर के अपना निश मिला है निश पर्चेज शीप कोटेज शिलीह और लुजलीन ने ख्रीद लिया था ना एक, उतेशध ख्रीदा था दे फ्लौक उफ शीप एड़ अठ अप advise the shepherd Corrine और उनने Corrine को employ भी कर दिया है, अपने पास रख भी लिया है उन्होंने शीप का फ्लोक भी खरीद लिया है, बेडों का एक जल भी खरीद लिया है The main plot as well as the sub plot revolves around the people who are directly or indirectly linked with pastoral तो main plot और sub plot जो हैं, वो सारे के सारे pastoral से ही जुड़े हुए है Main plot कोन सा है कानी का? और sub plot कोन सा है? दो तीन कानिया चलती हैं ने इसमें Main कानी किसकी है? Rosalind Orland की, उसके बाद? Celia और? पूल गए जोड़ी हैं क्या? Celia touchstone नहीं? Touchstone औरे? यह सब plot है, इनको सब plot का जाते हैं Main तो कानी, Rosalind Orland है? Orland की है Celia औरोलाजीं में जीरेत पड़ी हैं The main plot as well as sub plot revolve around the people who are directly and directly linked with the pastoral Even the professional clown touchstone has courted a simple country girl Audrey and wed her Touchstone ने भी, जो कि एक professional clown था जो कोड में रहने वाला एक बहुती विद्वान आदमी था उसने किस को किस से शादी कर ली? एक बहुती simple सी लड़की से जिसका नाम Audrey था Oliver the witty and a material wretch turns over a new leaf and settles down in the forest and adopts the country life forever Oliver जो शुरू में बहुती विली था, बहुती दुष्ट था और एक बहुती धन लोलूब आदमी था material wretch होता है वो आदमी जो हमेशा धन दुष्ट की पीछे भूखा रहता है वो भी एक नया रूप दारण कर लेता है forest में आ करके और हमेशा के लिए वो क्या बन जाता है? country life को हमेशा के लिए पना लेता है संत बन जाता है ना convert हो जाता है ना duke उसके rhetoric के साथ Shakespeare's pastoral quite like the literary tradition is a place of innocence and simple life तो Shakespeare का ये जो pastoral है जो जंगल है ये literary tradition के हिसाब से एक बहुत ही जगह ऐसी जगह है जो innocence और simple life से बरी हुई है and beckons the harassed lovers who find fruitation there और वो पुकारता है ये जो forest of arden है ना jungle किन को उपकारता है beckon किसको करता है harassed lovers को वो lovers जो प्रताडित है और उनको यहाँ बुलाता है forest of arden उनको ये कहता है कि मैं यहाँ पे आओ और अपने प्यार को पाओ it is at the same time does not fail to invite the crooked and the damned to लेकिन ये lovers को तो बुलाता है लेकिन डुष्ट लोगों को भी बुलाता है और उनको क्या कर देता है सुधार देता है forest of arden में आकर के दोनों सही हो जाते हैं would find their better parts blossoming here characters like Corinne, Audrey and William however add to realism ये जो characters है Corinne, Audrey और William ये realism बताते हैं वास्त भी बता दिखाते हैं वास्तों में आदमी लोग कैसे होते हैं characters कैसे होते हैं they are unlike the literary or poetic shepherds of the golden world so often portrayed वो एकदम simple से लोग हैं और वो उन विद्वान लोगों की तरह नहीं है जिनका ज़दातर नाटकों में जिक्र होता है या जिस तरह के नाटकों में लोग दिखा जाते हैं उन विद्वान लोगों की तरह वो नहीं है वो simple है they are rustic simple and plain people वो बिलकुल ही गवार हैं simple है, plain है who are more concerned with their daily chores than the poetry or romance तो वो जदा उनको लेना देना है अपने डेली के चोटे मोटे कामों से ना कि वो poetry or romance के लिए बने है Shakespeare has criticized on the pastoral tradition through Silvius and Phoebe Shakespeare ने pastoral tradition की आलोचना Silvius और Phoebe के character के मात्यम से की है also who are ornate in their diction and stylish in their wooing quite unlike the true shepherd लेकिन Silvius और Phoebe थोड़े से original नहीं दिखते हैं क्योंकि जब वो बोलते हैं तो उनकी बाशा में बड़ा ही एक अच्छा style देखने को मिलता है उनके जो शब्द का जो चुनाव है वो बड़ा high standard का मिलता है तो इससे वो थोड़ा अच्छा shepherd कम लगते हैं थोड़ा तो उनमें थोड़ा realism कम है लेकिन असली realism है Corinne, Audrey और William में ओके?